नमो नमः बच्चों, मैं हेमा धूत एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे Sanskrit के इस क्लास में। बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आठवीं कक्षा का Sanskrit विषय से तेरहवें पाठ का दूसरा सेशन और हमारे पाठ का नाम है हिमालयः। यह एक कविता है जो कुमार संभवम नामक काव्य संग्रह से ली गई है, जो कालिदास द्वारा लिखी गई है। इस कविता में हमने पिछले सेशन में इनके श्लोकों को पढ़ा और इनके श्लोकों का एक्सप्लेनेशन लिया है। एक बार मैं रिकैप करने के लिए इसका पाठ सार जो है आपको बोलना चाहूंगी। तो कुमार संभव जो है यह रचना महाकवि कालिदास की है और इस पाठ में हिमालय पर्वत की प्राकृतिक सुषमा, मतलब इस पाठ में हिमालय पर्वत की प्राकृतिक सुषमा, इसका वर्णन किया है। इसका सार मैं अभी आपको बताती हूँ, कुछ इस प्रकार है। भारतवर्ष की, भारतवर्ष की उत्तर दिशा में, कहां पर? उत्तर दिशा में हिमालय पर्वत नाम का एक पर्वतराज है। क्यों इसे पर्वतराज कहा गया है? क्योंकि वह पर्वतों का राजा माना जाता है। सो हिमालय नामक एक पर्वतराज है जो पूर्व और पश्चिम, जो पूर्व और पश्चिम में दोनों ही ओर समुद्र में घुसा हुआ है और वहां पर स्थित है। समुद्र में घुसकर वहां पर स्थित है। और यह पर्वत जो है अनेक रत्नों का उद्गम स्थान है। उद्गम स्थान यानी यहाँ पर अनेक रत्न मिलते हैं। आ, ये आपको याद होगा अगर आपने रामायण पढ़ी या देखी है, रामायण में जब लक्ष्मण जी मूर्छित होते हैं, नाग से नाग बाण कुछ लगता है उनको और वे मूर्छित होते हैं, तो उनके लिए संजीवनी नामक एक बूटी चाहिए होती है। तो वह संजीवनी बूटी कहाँ मिलती है? हिमालय पर्वत पर ही मिलती है। तब वहां हनुमान जी गए और उन्हें क्योंकि यहाँ पर समझ में ही नहीं आ रहा था कि क्या उठा के लेकर आना है, तो वो पूरा का पूरा पहाड़ ही उठाकर लेकर आ गए, क्योंकि उस पहाड़ पर पूरी जड़ी बूटियां जड़ी बूटियां हैं। तो हिमालय पर्वत पर भी कुछ ऐसे स्थान हैं जहां पर केवल जड़ी बूटियां ही मिलती है आपको। तो यह अनेक रत्नों का उद्गम स्थान है, यहाँ पर अनेक रत्न भी हमें मिलते हैं। इसके शिखरों पर बर्फ पड़ी रहती है। शिखर, माउंटेन पीक्स जिसे हम कहते हैं, इनके शिखरों पर बर्फ पड़ी रहती है, परंतु इससे पर्वतराज की शोभा में कोई अंतर नहीं आता। उसके रत्न तो फिर भी रत्न ही रहेंगे, भले बर्फ हो या कुछ भी हो, उसकी शोभा में कोई अंतर नहीं पड़ता है।
हिमालय पर्वत पर बादल छाए रहते हैं। आप यदि हिमालय की ओर जाते हैं तो आप देखते हैं वहां का मौसम हमेशा बादलों से ढका हुआ रहता है। वहां का वातावरण जो है वहां पर बादल छाए हुए रहते हैं और उन बादलों के नीचे पड़ने वाली छाया का सेवन जो है वो सिद्ध लोग करते हैं। जो ऋषि मुनि होते हैं वे उस उन बादलों की छाया के नीचे या पेड़ के नीचे कहीं पर छाया में बैठे बैठे तपस्या करते रहते हैं। तो सिद्ध पुरुष रहते हैं और कुछ ऐसे भी लोग रहते हैं जो वर्षा काल में उस हिमालय की चोटियों पर चले जाते हैं। जब वर्षा काल होती है तो वे हिमालय की चोटियों पर चले जाते हैं, क्योंकि हिमालय की चोटी पर वर्षा नहीं होती है। जब बादल जो है उसकी चोटियों से थोड़ा नीचे उड़ते हैं, तो जिसके कारण चोटियों पर वर्षा नहीं होती, लेकिन नीचे के हिस्से में वर्षा होती है। तो वर्षा में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो घबराकर चोटियों पर चले जाते हैं, क्योंकि वो वर्षा बहुत भयानक होती है वहां की, हवा तूफान इस प्रकार से। उस हिमालय पर्वत पर हाथी विचरण करते हैं। कौन विचरण करते हैं? हाथी विचरण करते हैं। हाथी वहां घूमते रहते हैं और वे अपनी कनपट्टी के नीचे आने वाली खुजली को मिटाने के लिए जब सरल वृक्षों, सरल वृक्ष अर्थात देवदारू नाम के वृक्ष पर अपनी कनपट्टी घिसते हैं, तब रगड़ते हैं, तब उनकी छाल निकल आती है और उनकी छाल निकलने पर उन वृक्षों में से दूध टपकता है। जब उनकी छाल उधड़ जाती है वृक्षों की, सरल वृक्षों की, तो उन वृक्षों में से दूध टपकता है और यह दूध जो है खुशबू ही खुशबू फैलाता है। यह खुशबूदार रसायन है और यह पूरे पर्वतराज पर, पूरे वहां पर उस जगह पर अपनी खुशबू बिखेर देता है। अंधकार उस पर्वत की गुफाओं में समाया रहता है। अंधकार उस पर्वत की गुफाओं में समाया रहता है, मानो वह सूर्य से डरकर गुफाओं में छिप गया हो। अंधकार इस तरह से गुफाओं में समाया रहता है मानो वह सूर्य से डरकर गुफा में ही छिप गया हो। और ऐसे अंधकार में भी यह पहाड़ जो है, पर्वत जो है, उन तुच्छ जीवों को शरण देते हैं और जैसे कि वहां पर फिर अपना उजाला नहीं डालते हैं, उन तुच्छ जीवों को शरण देते हैं, जैसे उल्लू, उल्लू के प्रकार जो जीव होते हैं। तो मानो वह सूर्य से डरकर गुफाओं में छिप गया हो, इस प्रकार हिमालय को प्राकृतिक सुषमा दर्शाई गई है। इस पाठ में हिमालय की प्राकृतिक सुषमा जो है, सौंदर्य जो है, दर्शाया गया है। तो यह पाठ जो हमने पिछले सेशन में लाइंस जो श्लोक है, उन श्लोकों के द्वारा मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। इस सेशन में हम केवल शब्दार्थ करने वाले हैं। पोयम मैंने ऑलरेडी कर ली है आपके साथ पिछले सेशन में। इस सेशन में अभी मैंने आपको एक पाठ का सार दे दिया है, किस तरह से यह पाठ है, और अब हम करेंगे इसके शब्दार्थ। शब्दार्थ सबसे पहला है नगाधिराज। यहाँ पर देखिए आप संधि भी है साथ साथ में, अगर हम देखते हैं तो जैसे मैं आपको बता दूं यह संधि किस तरह से हुई है यहाँ पे।
अब ये देखिए, नगाधिराजः, नगाधिराजः यहाँ पर आ गया नग और अधिराजः, हमने संधि की है तो आप देख सकते हैं यह भी अ मात्रा में है, ग भी, और यह भी अ है, तो दोनों अ है। अ प्लस अ जब मिल जाते हैं तो हो जाता है आ, तो हो गया है नगाधिराजः। इस तरह से यह हमारी संधि बन गई है, नगाधिराजः। तो यह क्या है, नगाधिराज क्या है? पर्वतराज। इसे हम क्या कहेंगे? पर्वतराज। नगाधिराजः पर्वतराज। पूर्वापरो, पूर्वापरो यह भी एक संधि है जिसमें है पूर्व, पूर्व और अपरौ। तो पूर्व और यहाँ पे आ जो है यह क्योंकि इसके पहले अपरौ है, ठीक है, तो अ और अ दोनों मिलाकर आ हो जाएगा। यह रहा हमारा अ और एक यह अ, तो इस तरह से यह हमारा आ हो जाता है। पूर्वापरौ, पूर्व प्लस अपरौ, अपरौ मतलब हम पूरब पश्चिम कहते हैं, पूरब और पश्चिम में स्थित दोनों। तोय निधि, तोय निधि अर्थात दोनों समुद्रों को, तोय, तोय अर्थात दोनों, निधि, निधि यानी समुद्रों को, वगाह्य, वगाह्य अर्थात प्रविष्ट होकर या धंस कर, यानी जो पर्वतराज है वे दोनों समुद्रों में प्रविष्ट होते हैं या धसे हुए हैं, वहां पर धसे हुए हैं और इस प्रकार उनको वहां से जो है बल मिलता है और वे खड़े हैं ऊंचे। मानदंड, मानदंड अर्थात मापक, जो कोई चीज हम यूज करते हैं मापने के लिए, पैमाना मापते हैं, नापने के लिए कोई प्रयुक्त उपकरण, जैसे हम फुटपट्टी होती है हमारी, या जो सिलाई के लिए यूज करते हैं बड़ी फुट इंच पट्टी जिसे हम कहते हैं, या हम ज्योमेट्री में भी यूज करते हैं जो स्केल्स लाइन ड्रॉ करने के लिए यूज करते हैं। तो मानदंड नापने के लिए, जैसे हम तराजू इस्तेमाल करते हैं, दुकानों में तराजू का होता है, वेइंग मशीन होता है जो आप, जिससे आपका वजन मापा जाता है। तो जो भी हम नापते हैं, तौलते हैं, उन्हें हम कहते हैं मानदंड। मानदंड मापक या पैमाना, नापने के लिए प्रयुक्त उपकरण। तो यहाँ पर हमारा जो पर्वतराज है यह एक मानदंड है। पर्वतराज मानदंड है जो पूर्व और पश्चिम दोनों दिशाओं के बीच की दूरी माप रहा है। प्रभवस्य, प्रभवस्य अर्थात उपवन उत्पन्न करने वाले का, यहाँ पर क्या प्रभव होते हैं? रत्न प्रभव होते हैं। प्रभवस्य उत्पन्न करने वाले का। सौभाग्य विलोपी, सौभाग्य विलोपी यह फिर से एक हमारा संधि है। एक पहला है सौभाग्य और दूसरा है विलोपी। सौभाग्य विलोपी दोनों साथ में दिया गया है। और सौंदर्य, सौभाग्य विलोपी अर्थात इसका सौंदर्य, महिमा, बड़प्पन को लुप्त करने वाला, विलोपी अर्थात लुप्त करने वाला, सौभाग्य अर्थात उसकी सुंदरता, सुषमा जो हम कहते हैं या बड़प्पन, जो भी चीज़ है, उसको कम करने वाला, विलोपी अर्थात उस सुषमा को कम करने वाला या जो भी है, सौंदर्य को कम करने वाला, उस प्रकार सौभाग्य विलोपी, सौंदर्य, महिमा, बड़प्पन को लुप्त करने वाला। तो मानदंड है मापक, पैमाना या नापने के लिए प्रयुक्त उपकरण, प्रभा, प्रभवस्य यानी उत्पन्न करने वाले का सौभाग्य विलोपी अर्थात सौंदर्य, महिमा या बड़प्पन को लुप्त करने वाला, लुप्त करने वाला यानी उसे खत्म करने वाला। सन्निपाते यानी इकट्ठा होने पर, सन्निपाते यानी इकट्ठा होने पर, जैसे हम बहुत सारे अवगुणों की बात कर रहे थे, हाँ, गुण और अवगुण, सॉरी, तो सन्निपाते जब बहुत सारे गुण एकत्रित हो जाते हैं तो एक संगठन हो जाता है, सन्निपात जिसे हम कहते हैं, बहुत सारे गुण इकट्ठा होने पर। निमज्जति विलीन हो जाता है, नगण्य हो जाता है। जैसे मैंने आपको जब चैप्टर कराया था तब भी बताया था आपको कि यह एक आ, संधि है। इसके साथ में इंदु, इसके साथ में इंदु डाला गया था, चंद्रमा का नाम, तो वो यहाँ पे इस इसमें नहीं है, इसमें कट कर दिया गया है। तो निमज्जति अर्थात विलीन हो जाता है या नगण्य हो जाता है, मतलब गुणों में एक अवगुण, बहुत सारे गुणों में एक अवगुण विलीन हो जाता है या नगण्य हो जाता है या दिखाई नहीं देता है या उसका पता नहीं चलता है। अंकः, अंकः अर्थात कलंक या धब्बा। अंकः दूसरा है हमारा अंकः, अंकः अर्थात कलंक या धब्बा। कोई चीज पर एक धब्बा पड़ जाता है, जैसे हम कहते हैं खूबसूरत से चेहरे पर अगर एक फोड़ी आ जाती है तो पिंपल हम कहते हैं कि वह एक धब्बा हो गया है, या चाँद पर एक धब्बा होता है, या बहुत ही सुंदर से कपड़े पर अगर चाय गिर जाए, आपने आपका पहनावा पहन रखा है और उस पर चाय गिर जाए तो एक धब्बा हो जाता है, तो वो धब्बा कहलाता है। धब्बा यदि किसी किसी के चरित्र पर अगर इल्जाम लगा दिया जाए, साफ सुथरा चरित्र है किसी इंसान का और उस पर झूठा इल्जाम लगा दिया जाए तो वो इल्जाम उस पर धब्बा बन जाता है। तो अंक अर्थात कलंक, इसे किसी को कलंक कहेंगे, कुछ यानी बुरे नाम का टैग लग जाना उसके ऊपर या धब्बा। आमेखलम, आमेखलम अर्थात मध्य भाग तक, आमेखलम मध्य भाग तक। संचरताम, संचरताम अर्थात विचरण करते हुए, संचरताम विचरण करते हुए, घूमते हुए, जब बादल घूमते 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 जब मध्य भाग तक आ जाते हैं उस हिसाब से।
सानुगताम, सानुगताम यानी चोटियों पर गई हुई, सानुगताम यानी चोटियों पर गई हुई। यहाँ हम छाया की बात करते हैं, जो सानुगताम चोटियों पर गई हुई छाया है। निषेव्य यानी उस छाया का सेवन करके सुख पाकर, निषेव्य। जब धूप होती है, कड़क धूप होती है, तब हमें बादल की छाया बहुत हेल्पफुल होती है, बहुत अच्छी लगती है। तो निषेव्य सेवन करके या सुख पाकर। उद्वेजिता घबराए हुए या परेशान, उद्वेजिता घबराए हुए या परेशान। जो बरसात में जो परेशान हो जाते हैं या घबरा जाते हैं तो वे धूप के तलाश में निकल जाते हैं चोटियों पर, तो यह उनके लिए इस्तेमाल किया गया है। उद्वेजिता घबराए हुए या परेशान। आश्रयन्ते आश्रय लेते हैं, आश्रयन्ते आश्रय लेते हैं, यानी हिमालय पर्वत पर ऐसे कई छोटे छोटे जीव हैं जो वहां पर आश्रय लेते हैं। आतपवंती धूप से युक्त पर, आतपवंती अर्थात ऐसी चोटियां जिन पर धूप है, धूप से युक्त पर, आतपवंती धूप से युक्त पर। कपोल कंडूह कनपट्टी की खुजली, कपोल कंडूह कनपट्टी की खुजली। करीभीह हाथियों के द्वारा, करीभीह, करीभीह अर्थात हाथियों के द्वारा, आ, के द्वारा आ गया है यह, यह एक विभक्ति है। विनितुम, विनितुम अर्थात दूर करने के लिए, विनितुम अर्थात दूर करने के लिए, जो कान के नीचे खुजली आती है उसको दूर करने के लिए। विघटिता नाम रगड़े हुओं को, रगड़े हुओं को, विघटिता नाम रगड़े हुओं को मतलब उनको रगड़ना। सरल द्रुमाणाम, सरल द्रुमाणाम यानी देवदारू के वृक्षों का, सरल द्रुमाणाम देवदारू के वृक्षों का। स्त्रुत क्षीरतया, श्रुत क्षीरतया दूध निकलने से, देवदारू के छाल जब निकल जाती है तो उससे दूध निकलता है। प्रसूतः उत्पन्न, उत्पन्न होना, प्रसूतः। सानूनी पर्वत की चोटियां, सानूनी पर्वत की चोटियों पर। सुरभि करोति सुगंधित कर देता है, मतलब वो जो दूध निकलता है छाल से तो सारा का सारा जो चोटियां है जो सारी, वहां पर पूरा वो सुगंधित कर देता है वह द्रव्य जो है। गृहासु गुफाओं में, गुहासु गुफाओं में, लीनम छिपे हुए, लीनम छिपे हुए, दिवाभितम दिन से डरे हुए उल्लू, दिवाभितम दिन से डरे हुए उल्लू। क्षुद्रेपि, क्षुद्रे प्लस अपि, यह फिर से एक संधि आ गई है।
क्षुद्रे अपि, क्षुद्रेपि यानी क्षुद्रे प्लस अपि, अधम या नीच को भी, अधम यानी छोटे या नीच को भी, यानी किसी भी छोटे इंसान को इतने बड़े होने के बावजूद कहते हैं ना कि हाँ मैं इतना बड़ा और तुम इतना छोटा, मैं तुमको कैसे पालूं, तो वो ऐसी बात हो जाती है कि छोटे से छोटे या नीच से नीच को भी वो बड़ा जो है अपनत्व दिखाता है, अभिमान नहीं दिखाता कि मैं तुम्हें तुम्हारी रक्षा कर रहा हूं, वह अभिमान नहीं दिखाता, वह उसका अपनत्व उसके ऊपर बिखेरता है। शरणम प्रपन्ने, शरण में आए हुए, मतलब अपनी शरण में आए हुए, ममत्वम अपनापन, एंड सतीव, सती प्लस ईव, यहाँ पर एक और हमारी संधि आ गई है, सतीव, सती प्लस ईव, मानो होने पर, तो इतना बड़ा होने पर भी वह छोटे छोटे जीवों पर अपना ममत्व बिखेरता है। So what did we learn today बच्चों, आज हमने क्या सीखा है? आज हमने पाठ का सार किया है और उसके साथ में केवल शब्दार्थ किए हैं इस सेशन में। और आज का यह सेशन हमारा यही समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे अगले सेशन में, इसकी एक्सरसाइजेस को लेकर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, शुभ दिन।